नमस्कार, बहुत स्वागत आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। बहुत बेहतरीन तरीके से हम आपको वोटिंग ट्रेंड के लिहाज से इतिहास बताते हैं, वर्तमान समझाते हैं ताकि आपका भविष्य बेहतर हो सके बतौर वोटर, बतौर भगवान। हर दिन आपको वीडियो वोटिंग ट्रेंड्स के हिसाब से लोकसभा सीटों के सियासी गणित पर हम चर्चा करते हैं। इसी कड़ी में आज बात करेंगे राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की उत्तर पूर्वी दिल्ली और छत्तीसगढ़ की सरगुजा लोकसभा सीट की। आखिर बीते चुनाव का ट्रेंड यहां पर क्या कुछ कहता है। तो सबसे पहले बात करेंगे राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की। यहां उत्तर पूर्वी Delhi Lok Sabha seat high profile बनी हुई है और इसकी वजह है मैदान में जो प्रत्याशी उतारे गए हैं चुनाव में दिल्ली की सीट पर, लेकिन प्रत्याशी बिहार का है। चुनाव ये दिल्ली का है पर प्रत्याशी बिहार का है। इस बार मुकाबला पूर्वांचली बनाम पूर्वांचली है। एक तरफ BJP की तरफ से भोजपुरी एक्टर गायक manoj tiwari मैदान में है और दूसरी तरफ से congress के kanhaiya kumar. अभी थप्पड़ को लेकर kanhaiya kumar लगातार चर्चा में है। 2009 में यह सीट अस्तित्व में आई है। बीते दो चुनाव में यहां BJP का दबदबा, हालांकि 2009 में congress ने यहां जीत दर्ज की थी। वोटिंग के ट्रेंड्स आपको समझा देते हैं, क्या कुछ वोटिंग ट्रेंड्स और इस सीट की हिस्ट्री है। अब वो आपको बेहतरीन तरीके से हम आपको बता देते हैं कि किस तरीके से स्थितियां हैं। और अब सबसे पहले वोट परसेंटेज की बात कर ली जाए, वोट परसेंटेज क्या कुछ कहता है। 2009, 2014, 2019 का वोट पर्सेंट आपकी स्क्रीन पर। और ज्यादा बेहतर तरीके से अब इसे हम आपके लिए समझाने की कोशिश करेंगे किस तरीके का ये वोटिंग ट्रेंड है। उत्तर पूर्वी Delhi Lok Sabha का ये वोटिंग ट्रेंड इस वक्त आप देख रहे हैं। अब इसे आप अपने लिए समझ भी लीजिए। 2009 में बावन परसेंट से ज्यादा वोटिंग, 2014 में सड़सठ परसेंट से ज्यादा वोटिंग, 2019 में वोटिंग का परसेंटेज तिरसठ दशमलव आठ एक, कमी यहां 2019 में आई थी। अब यहां पर चुनाव होने हैं। यह है वोट परसेंटेज उत्तर पूर्वी Delhi Lok Sabha का। इसके अलावा वोट शेयर कितना है और वो क्या कह रहा है, वोट शेयर देख लीजिए। 2009 में 33% BJP के खाते में, उनसठ दशमलव शून्य तीन congress के खाते में जाता हुआ नजर आता है। 2014 45%, 34%, लेकिन सिंबल बदल गया, झाड़ू आ गया, झाड़ू आ गया है। आजकल झाड़ू बड़ा विवादों में भी चल रहा है। खैर 2019 पे आते हैं, चौवन परसेंट BJP के खाते में, जबकि 28% वोट congress के खाते में यहां पर गए, 25% का अंतर। इस बार खास बात यह भी है कि दिल्ली में जो चुनाव हो रहे हैं वो दो पार्टियां, झाड़ू और पंजा, एक साथ मिलकर, यानी आम आदमी पार्टी और congress एक साथ। मार्जिन समझ लीजिए जीत का, उत्तर पूर्वी दिल्ली 2009 2 लाख से ज्यादा का मार्जिन 2009 में, 2014 में ये मार्जिन बढ़कर हो जाता है 1,44,000, 2019 में बंपर बढ़त मिलती है 3,66,000, ये मार्जिन चला जाता है जीत का मार्जिन।
वोट शेयर के हिसाब से किसे कितना मुनाफा होता है, किसे कितना नफा नुकसान हुआ, वो अब हम आपको बता देते हैं। पहले जान लीजिए कब कौन जीता। जेपी अग्रवाल 2009 में congress, manoj tiwari 2014 से यहां पर है, 2019 में भी manoj tiwari ही इस सीट पर जीते हैं और इस बार भी मौका यानी 2024 में मौका फिर से manoj tiwari को ही मिला है। क्या मुकाबला अब जान लीजिए। manoj tiwari BJP की तरफ से जो सिटिंग एमपी भी है, kanhaiya kumar जो लगातार चर्चा में है अपने भाषण को लेकर, अपने पुराने भाषणों को लेकर, अपने नारों को लेकर, बेगूसराय से हालांकि ये पिछली बार हार चुके हैं और अब दिल्ली में manoj tiwari के सामने ये मैदान में है। उत्तर पूर्वी दिल्ली लोकसभा सीट क्या कुछ कहती है, बेहद खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे हम चर्चा भी करेंगे। और जैसा कि हमने आपको जिक्र किया है, एक हाई प्रोफाइल सीट के साथ साथ हमारी कोशिश ये होती है कि Madhya Pradesh Chattisgarh की वो कौन सी सीट है जिसके बारे में आपको जान लेना चाहिए। चलिए मेहमानों से आपका तारुफ करवा दें। आलोक वत्स साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राजनीतिक विश्लेषक, बहुत स्वागत। प्रकाश पुंज पांडेय साहब वरिष्ठ पत्रकार, प्रकाश पुंज पांडेय साहब का भी बहुत स्वागत। लेकिन आलोक वत्स सर, पहला सवाल मेरा आपसे, क्या तस्वीर बनती आपको नजर आती है उत्तर पूर्वी दिल्ली में, जो ट्रेंड्स हैं, जो बदलाव हैं, उनके लिहाज से क्या देख रहे हैं आप चार तारीख को, क्या तस्वीर आपके हिसाब से? आलोक सर।
देखिए ललित जी, मैं आपके आंकड़े देख रहा था, लगातार इजाफा ही हुआ है भारतीय जनता पार्टी के वोट में, और मुझे उम्मीद है कि जिस तरीके की योजनाएं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिया है, जिससे आम आदमी को राहत पहुंच रही है, उस हिसाब से मुझे लगता है कि manoj tiwari इस सीट को बरकरार रखेंगे। मार्जिन शायद 3.66 लाख का न रह पाए, क्योंकि aap और congress दोनों कंबाइन होकर लड़ रही है। और दूसरा एडवांटेज है कि जो उनके विपरीत congress के कैंडिडेट है, उनका जो पुराना भाषण सब है वो सब उनके विपरीत जाएगा। लोगों को वो ये बातें जब याद आएंगी तो शायद kanhaiya kumar पहली पसंद ना रह जाए, मेरा अपना ऐसा मानना है।
जी।
लेकिन अंतोगत्वा manoj tiwari इस सीट को निकालने में सफल रहेंगे।
ठीक ठीक।
3.66 नहीं, ये मामला कहीं जाके लाख सवा लाख पे आके टिके।
जी जी, सवा लाख के आसपास आकर ही टिकती नजर आ रही है। प्रकाश पुंज पांडे साहब भी हमारे साथ बने हुए हैं। प्रकाश सर, अभी हम दिल्ली की सीट को लेकर चर्चा कर रहे थे, आलोक वत्स सर को भी आपने सुना, सुना होगा। आ, मैं ये जानना चाह रहा हूं प्रकाश सर कि क्या आप चार तारीख को इस सीट को लेकर नजर, आ, क्या आपको नजर आता है? सवाल नंबर एक। दूसरा, क्या congress कन्हैया के साथ कोई एक्सपेरिमेंट यहां पर करने जा रही है, उनकी जिम्मेदारी बढ़ाने टाइप का कुछ, या फिर किसी को उतार देना था इस वजह से उतार दिया गया? प्रकाश सर प्लीज।
ललित जी देखिए, जो congress की जो बॉडी लैंग्वेज है वो बॉडी लैंग्वेज डिफेंसिव है। डिफेंसिव बॉडी लैंग्वेज में विनिंग परसेंटेज बहुत कम होता है। अगर वही आपका अटैकिंग बॉडी लैंग्वेज है, manoj tiwari का बॉडी लैंग्वेज देखेंगे या BJP का अटैकिंग है, वो हर वो रणनीति, हर जो स्ट्रेटजी है उसको वो डिफाइनिंग, डिफाइन करके चल रही है कि किस प्रकार से वो सीट जीते।
हम्म।
वो देखिए, जीतने के लिए लड़ना और सिर्फ लड़ना है बोल के फॉर्मेलिटी के लिए लड़ना, ये दोनों अंतर है। तो मुझे लग रहा है कि congress का बॉडी लैंग्वेज डिफेंसिव है, वो लड़ना है बोल के एक कैंडिडेट को उतार दिया, क्योंकि kanhaiya kumar दिल्ली में जेएनयू में थोड़ा सा पॉपुलर चेहरा थे, तो लगा कि चलो सेलिब्रिटी वर्सेस सेलिब्रिटी हो जाएगा। पर आ, मैं वत्सल जी की बात से सहमत हूँ, मुझे नहीं लगता है कि आ, बहुत ज्यादा टफ फाइट दे पाएंगे। आ, लेकिन मुझे लगता है यहाँ पे manoj tiwari चूंकि सौम्य छवि है, एक पूर्वी उत्तर प्रदेश का एक बड़ा चेहरा है, और चूंकि लोक गायक हैं, सांसद रहते हुए भी उनकी छवि अच्छी है, एलिगेशंस नहीं है, तो उसका एडवांटेज BJP को यहाँ मिलता दिख रहा है।
जी। जी जी जी। चलिए, आप दोनों लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। अब हम छत्तीसगढ़ का रुख करेंगे और छत्तीसगढ़ की जो महत्वपूर्ण सीट है सरगुजा का हम रुख करने जा रहे हैं। कांटे की टक्कर और राजनीतिक तौर पर बहुत महत्वपूर्ण ये सीट मानी जाती है। छत्तीसगढ़ की सत्ता की चाबी सरगुजा और बस्तर संभाग इन सीटों से खुलती है कहा जा रहा है। हालांकि बहुत सारे जो सियासी मिथ्स हैं वो BJP के आने के बाद से आ, बदले हैं। यहां पर सभी सीटों पर कमल खिला है। लोकसभा में ये सीट लोगों की निगाहों में है। सरगुजा का इतिहास क्या है, हिस्ट्री क्या है, वो अभी आपके सामने बिल्कुल यहां पर आने वाली है, देख लीजिए। सरगुजा वोट परसेंटेज की बात करेंगे, 2004 48% से ज्यादा वोटिंग, 2009 में 61%, 2014 में 77% सेंटिमेंट्स वोटिंग, 2019 में लहर वाली वोटिंग 77%, 2024 में क्या रहा? ये उन सीटों में जहां पर वोट बढ़ा है उनासी परसेंट, अस्सी परसेंट आप इसे मानकर चलिए। ये सरगुजा का वोट परसेंटेज है। इस सीट पर वोट हो चुका है। Madhya Pradesh Chattisgarh में सारी सीटें क्लोज है। 4 तारीख का यहां पर इंतजार किया जा रहा है। हिस्ट्री में और क्या हमारे पास है, वोट शेयर जान लीजिए। 2004 में बावन परसेंट BJP के पास, सैंतीस परसेंट congress के पास, पंद्रह परसेंट का अंतर। 2009 इक्यावन परसेंट BJP के पास, इकतीस परसेंट congress के पास, उन्नीस परसेंट का अंतर। 2014 उनचास परसेंट से ज्यादा, छत्तीस परसेंट से ज्यादा, बारह परसेंटेज का अंतर। 2019 इक्यावन परसेंट, उनतालीस परसेंट, बारह परसेंट का डिफरेंस। लेकिन इस सब के बीच 2019 2014 के बीच 2018 है जब congress की सरकार को प्रचंड जनादेश वहां पर मिला था। इतिहास की बात हो गई अब तो, ये आपने देख लिया। अब जान लेते हैं कि सरगुजा में वोट का जो जीत का मार्जिन है वो कैसे। 2004 में 1 लाख से ज्यादा, 2009 में एक लाख उनसठ हजार से ज्यादा, 2014 में एक लाख सैंतालीस हजार, 2019 में एक लाख सत्तावन हजार से ज्यादा यहां जीत का मार्जिन गया है। सरगुजा लोकसभा ये स्थितियाँ हैं जीत के मार्जिन की। परसेंटेज आपने जान लिए, जीत का मार्जिन किस तरह से रहा और किस पार्टी को कितना मिला। मुकाबला आ, से पहले कि कौन यहाँ पर कब जीता है। नंद कुमार साय, इनके लंबे बाल, आंदोलन के चलते ही इनके बाल लंबे हैं। मुरारी लाल सिंह 2009 में, कमलभान सिंह मरावी 2014 में, रेणुका सिंह 2019 में आ, मंत्री रहते हुए बड़े गंभीर तरीके से, अटैकिंग तरीके से इन्होंने congress को घेरा है। BJP के खाते में ये सीट रही है। हालाँकि नंद कुमार साय बाद में नाराज हो गए, नाराज होकर वो congress में चले गए। इस बार क्या मुकाबला है वो भी आपको जान लेना चाहिए। कुल चुनाव, लेकिन उससे पहले जान लीजिए, कुल चुनाव सत्रह, congress के खाते में छह, BJP के खाते में दस, जनता पार्टी के खाते में एक। एक बात और भी है, 2000 में छत्तीसगढ़ का गठन हुआ है, उसके बाद से स्थितियों में थोड़ी तब्दीलियाँ आई हैं। कुल चुनाव यहाँ पर सत्रह हुए, क्या स्थितियाँ रही ये जान लीजिए। सरगुजा लोकसभा की क्या जातीय समीकरण, ओबीसी बयालीस परसेंट, आदिवासी अड़तीस परसेंट, सामान्य आठ परसेंट इस सीट पर है। लेकिन यहाँ जो सबसे ज्यादा प्रभावित करती है बात, वो हम आगे आपको बताएँगे कि किस तरीके से मुकाबला। ये देखिए, चिंतामणि महाराज नाराज होकर congress में गए थे, congress से वापस BJP में आ गए, congress में थे तो आरोप भी लगे, BJP में आते ही क्लीन चिट मिल गए। चिंतामणि महाराज ये गुरु गाहिरा के बेटे हैं, इनके पीछे एक लंबा समर्थक और भक्तों का सैलाब है। शशि सिंह नई कैंडिडेट, थोड़ा नए नवेले नेताओं में आती हैं। खास बात, फायदा किस बात का मिला, rahul gandhi की जो भारत जोड़ो यात्रा हुई थी पिछले बार, उसमें लगातार इन्होंने एक्टिवली काम किया। थोड़ी नाराजगी यहाँ के लोगों की यह भी थी कि इन्हें मौका क्यों दिया गया है। मेहमान हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, एक बार फिर उनके पास हम आपको लिए चलेंगे और बारीक तरीके से सरगुजा सीट को हम समझने की कोशिश करेंगे। प्रकाश पंच पांडे सर, आपके पास मैं आना पा आना चाह रहा हूँ। सरगुजा संभाग को हमने पूरा, सरगुजा सीट को हमने आ, उसकी जो हिस्ट्री रही वो पूरा बता दिया। अब चार तारीख को आप क्या देख पा रहे हैं और क्या कुछ खास इस सीट पर? Prakash sir please.
Lalit ji, उन्नीस सौ बावन में ये अस्तित्व में आई थी सीट और उन्नीस सौ बावन के बाद एक बार, जैसा आपने फिगर्स में दिखाया, जनता पार्टी एक बार सीट जीती है और उसके बाद congress और BJP की रही है। लेकिन हालिया तस्वीर यह है कि पिछले 20 सालों से ये सीट BJP के पास है और जब पिछला 2018 का विधानसभा congress ने प्रचंड बहुमत से जीता तो भी ये सीट congress में जाने के बजाय ये रेणुका सिंह ने 2019 में जीतकर BJP की झोली में डाल दी थी। तो वो अगर ट्रेंड देखा जाए तो उस ट्रेंड में अब जब आठ विधानसभा, इस समय जो आठों की विधानसभा है, 2023 में जो विधानसभा हुई है जिसमें आठ विधानसभा जिस लोकसभा में आती है, सरगुजा लोकसभा में, वो सभी के सभी BJP BJP के पास है। तो मतलब अगर इतिहास देखा जाए और वर्तमान देखा जाए तो पूरी की पूरी जो चांसेस है, पूरी की पूरी जो परिस्थितियाँ हैं, वो ये इंगित करती हैं कि ये सीट BJP को जा रही है। चिंतामणि महाराज congress से निकल गए और BJP में ने उन पर भरोसा जताया।
उनका एक आध्यात्मिक पृष्ठभूमि है, जैसे आपने बताया कि असंख्य उनके भक्त भी है, तो उसको लेके एक मेजर एडवांटेज है, परिपक्व नेता है। प्लस उसके बाद उनके अपोनेंट जो है शशि सिंह कोर्राम, इनकी ये इनको राजनीति विरासत में मिली है, ये कोई उभरा हुआ नेता नहीं है, इनके पिता पूर्व मंत्री थे, तो उसको देखते हुए मुकाबला अच्छा है, लेकिन आ, साथ में इसमें मोदी की गारंटी को दरकिनार नहीं कर सकते हैं। इसमें जब मोदी की गारंटी का तड़का लगता है तो ये सीट वापस जिस प्रकार से 20 साल से BJP के पास है, ये सीट इस समय भी BJP के पास ही दिख रही है और मार्जिन मुझे लगता है 2 लाख के आसपास होने की संभावना है।
जी। जी जी, तो बढ़ता हुआ मार्जिन नजर आएगा। एक बात आलोक सर, मैं आपके पास आना चाह रहा हूं, दिल्ली को लेकर मेरा एक सवाल है, लेकिन उससे पहले सरगुजा पर ही मैं आपका एक कमेंट चाहूंगा। सरगुजा में किस तरह की स्थितियां, क्योंकि कैंपेनिंग यहां पर प्रधानमंत्री मोदी ने की और उनके आने के बाद स्थितियां बदलती हैं, चीजें अलग हो जाती हैं। आलोक सर, सरगुजा सीट।
देखिए, अभी जो प्रकाश पुंज जी ने कहा, मैं लगभग उनकी बातों से सहमत हूं। और एक चीज आपने नोट किया होगा कि 2004 से लेकर 2024 तक BJP ने लगातार अपने कैंडिडेट बदल दिए हैं। वहां कोई भी नंद कुमार साहब के साथ स्टार्ट हुआ था ये जीत का समीकरण और चिंतामणि महाराज पर आके रुका ये, लेकिन कोई भी कैंडिडेट दोबारा रिपीट नहीं हुआ है। हर वक्त एक नया चेहरा देके उन्होंने उस सीट को बरकरार रखा है और मुझे लगता है कि इस ट्रेंड में को वो आगे भी बरकरार रखेंगे और जीत का मार्जिन दो लाख के आसपास, जैसा कि प्रकाश पुंज जी ने कहा, वो बढ़ेगा। और उसी के आसपास की जो इस बार चुनाव लड़ रहे हैं उनका अपना भी एक धार्मिक कारणों से एक बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है, तो मुझे नहीं लगता वहां पर BJP को कोई दिक्कत आनी चाहिए जीत जीत में और जीत के मार्जिन को बढ़ाने में। लगातार जिस तरीके से 2004 से काबिज होते रहे हैं एक एक चुनाव में, कैंडिडेट भी बदलते रहे हैं, तो लोगों को कैंडिडेट के प्रति जो थोड़ा होता है कि साहब ये कुछ काम नहीं किया, ये सिर्फ मोदी के नाम पे निकलने चाह रहे हैं। जिस जिस तरीके का ट्रेंड इस बार बहुत से सीटों पर देखने को मिल रहा है कि people are not against Modi but they are against the candidate. इसने कोई काम नहीं किया, तीस, तीसरा टर्म आ गया टिकट नहीं।
वो वो फैक्टर भी यहाँ नहीं काम करेगा। नया चेहरा नए रूप में आए हैं, तो मैं कमल जी के बात से सहमत हूँ कि यह सीट बरकरार भी रहेगी और मार्जिन भी बढ़ के दो लाख तक चला जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी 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 मैं ठीक, मैं आपके पास आऊंगा, congress और कन्हैया से जुड़ा एक सवाल रहेगा, लेकिन प्रकाश सर भी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। प्रकाश सर, एक बात, शशि सिंह को लेकर कहीं कहीं से विरोध के स्वर उठे थे, हालांकि congress कुछ ऐसा कर रही है कि तजुर्बे को या congress की एक दिक्कत है, नए नेता बनाम पुराने नेता, वहां संघर्ष की स्थितियां बनी रहती हैं। क्या शशि सिंह को जब लाया गया, ऐसी स्थितियां सरगुजा में नजर आई, अंदर खाने दबी जबान में बात भी कही गई, और सरगुजा ने तो इस बार मतलब विधानसभा में पूरा चौक, अंबिकापुर संभाग ने तो बहुत चौंका कर रख दिया था, दो दोस्त एक साथ मैदान में आए, आमने सामने रहे, और वो इतिहास बन गया कि मेरे ख्याल से चौरानवे वोट से टीएस बाबा हार गए। तो क्या शशि सिंह ये पुराने बनाम नए इस उसमें पिस गई हैं?
हाँ थे।
जी प्रकाश सर।
ललित जी, एक शब्द है नेपोटिज्म। सरगुजा में इस समय नेपोटिज्म पे बात हो रही है कि ऑलरेडी जिसके पापा, जिसके पिताजी मंत्री रह चुके हैं, उनके बेटी को आप टिकट दे रहे हैं।
<laughs> जी। हाँ।
क्या होता है, जो एक कार्यकर्ता होता है संगठन में, आप देखिए BJP कैसे आचरण एक, एक बार के विधायक को मुख्यमंत्री बना देती है, तो उससे संगठन में ऊर्जा आती है। यहाँ वही चर्चा होती है congress संगठन में। मेरी जिन लोगों से बात हुई है उनका बोलना यही है कि इसके अलावा भी बहुत सारे उनके पास कैंडिडेट थे। अब चूंकि वो rahul gandhi जी की से कनेक्टेड है, उनकी यात्रा में उन्होंने तीन हजार किलोमीटर की यात्रा में बहुत साथ दिया, साथ में चली, तो तब से उनके गुड बुक्स में आ गई। तो ये जो पर, पर, जो सीटें होती हैं, इन सीटों पे बहुत कुछ स्टडी करना पड़ता है। लेकिन सिर्फ वो आ, किसी का पुराना एक पॉलिटिकल पारिवारिक बैकग्राउंड है, उस बेस पे आप अगर टिकट दे रहे हैं तो वो फिर जनता भी देखती है और कार्यकर्ता भी देखते हैं। कार्यकर्ता उस उत्साह से आपके लिए वोट मांगने के लिए जनता के पास नहीं जाते हैं। तो ये एक लैगिंग फैक्टर है इनके साथ, शशि सिंह के साथ, ये इनको डिस्टर्ब करेगा। और बात घूम फिर के वही हो जाती है कि राजा के बेटा ही राजा क्यों होगा। तो ये कहीं ना कहीं अब जनता को, क्योंकि जो वोटर है बासठ परसेंट युवा वोटर है, युवा वोटर बहुत अलग हिसाब सोचता है, उसको ये सब चीजों से मतलब नहीं रहता है, उसको अच्छा परिपक्व चेहरा चाहिए।
जी। जी। जी।
और अगेन मैं तारीफ नहीं करूंगा, मैं हकीकत की बात कर रहा हूं, मोदी की गारंटी काम कर रही है हर सीट पे।
ठीक।
पांच सौ तिरपन, पांच सौ तिरालीस सीटों पे जो भाजपा फाइट कर रही है, वहां मोदी की गारंटी एडिशनल काम कर रही है।
जी। ठीक।
तो मोदी की गारंटी की जो फैन फॉलोअर्स है वो युवा है, तो युवाओं का जो विश्वास है वो मोदी में है।
हाँ।
तो चिंतामणि महाराज को इसलिए प्लस पॉइंट है।
ये जी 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 ठीक है। मैं आलोक सर आपके पास आना चाह रहा हूं। एक सवाल दरअसल दिल्ली का रह गया था, मैंने प्रकाश सर से भी वही सवाल किया था। कन्हैया कन्हैया बहुत तेजी से आगे, बढ़ रहे हैं। congress के साथ दिक्कत यह कि बहुत अच्छे राजनेता अगर उसके पास रहते हैं आ, उनकी कद्र नहीं होती है और फिर वो कहीं और चले जाते हैं। लेकिन कन्हैया की जो पॉलिटिकल स्टाइल है और फिर उसे इस तरह से इस सीट पर उतार देना, अभी तो हालांकि कुछ थप्पड़ वगैरह के मामले भी निकलकर सामने आ गए। कन्हैया क्या एक्सपेरिमेंट है congress का? ऐसा कहा भी जाता है कि बड़ी बनती है उनकी और rahul gandhi की। आलोक सर।
देखिए ललित जी, कन्हैया एक तेजी से उभरता नेता इस देश में आया है। अपने
ठीक,
भाषणों से लोगों को प्रभावित करने की क्षमता रखता है, लेकिन he would have been a better bet अगर दिल्ली के अलावा कहीं और लड़ाया जा सकता।
हाँ, हाँ, इसे ऐसा कहें, ठीक,
दिल्ली में जो दिल्ली में जो कांड हुए जेएनयू में,
जी जी,
वो बहुत आसानी से यहाँ पहुंच गए होंगे।
हाँ, इसे ऐसा कहें कि हथियार बहुत अच्छा था, गलत जगह इस्तेमाल कर लिया गया।
वो
मैं रोक रहा हूं आलोक
गलत गलत
हाँ हाँ हाँ,
सर आपको।
जगह इस्तेमाल गलत जगह इस्तेमाल हो गया।
जी ठीक ठीक,
अगर ये बिहार के किसी और कॉन्स्टिट्यूएंसी से लड़ रहे होते
हाँ, तो कम से कम कोई ना,
वेरी ट्रू, वेरी।
हंड्रेड परसेंट ये जीत गया।
हाँ, कोई रिकॉर्ड बन जाता। मैं आपको रोक रहा हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आलोक सर आपका, प्रकाश पुंज पांडे सर आप भी हमारे साथ लगातार बने रहे, बहुत धन्यवाद। हमने आ, बात की और दरअसल हम ये बात क्यों कर रहे हैं आज, जब आप इन्हें सुनेंगे, चाहे वो आलोक वत्स को सुने, प्रकाश पुंज पांडे को सुने, जब चार तारीख को हम विस्तार से चर्चा कर रहे होंगे, आपको एकदम चीजें क्लियर होंगी, चाहे फटाफट क्लियर हो या खटाखट क्लियर हो, पर आपका दिमाग और मानस एकदम क्लियर रहेगा। दर्शकों का भी धन्यवाद, नमस्कार।